हेलो स्टूडेंट्स, तो देखिए आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं जहाँ से हमारा टॉपिक रह गया था। Riccati_equation टॉपिक कर रहे थे हम, तो उसी टॉपिक में नेक्स्ट थ्योरम करते हैं आज। तो देखिए थ्योरम क्या है, prove that the transformation this transforms a Riccati equation to second order homogeneous linear differential equation. कि ये हमारे पास क्या गिवन है, एक ट्रांसफॉर्मेशन गिवन है, तो हमें प्रूव करना है कि ये जो ट्रांसफॉर्मेशन हमें गिवन है ये Riccati_equation को second order homogeneous differential equation में कन्वर्ट कर देगी, ठीक है, ट्रांसफॉर्म कर देगी। अब देखो सबसे पहले हमने क्या कंसिडर किया, Riccati_equation, क्योंकि हमें ट्रांसफॉर्म किसे करना है, Riccati_equation को ट्रांसफॉर्म करना है, तो हमने कंसिडर कर लिया एक Riccati_equation। अब हमें किसका यूज़ करना है, इस ट्रांसफॉर्मेशन का यूज़ करना है, तो हमने यहाँ पर जस्ट वो गिवन ट्रांसफॉर्मेशन लिख दी। अब यहाँ देखो ये ट्रांसफॉर्मेशन आर टी जो हमें गिवन थी। अब आप देखिए कि Riccati_equation में हमें चाहिए क्या क्या है, आर डैश, आर स्क्वायर, ठीक है, आर तो हमारे पास है ही, ये आर डैश चाहिए, it means हमें इसका डेरिवेटिव करना होगा, और क्या चाहिए, आर स्क्वायर, मतलब इसका स्क्वायर चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या फाइंड आउट करेंगे, R dash. R dash means इसका डेरिवेटिव। अब यहाँ पर हमें ये देखना है कि हम इसका डेरिवेटिव कैसे फाइंड आउट करेंगे। देखिए हमें आर टी कुछ इस तरीके से गिवन है, तो हमें क्या करना है, इसका डेरिवेटिव करना है, ठीक है। तो हम आर टी को इस तरीके से अलग-अलग लिख लेते हैं, minus one by C T U dash T into one by U T. तो यहाँ पे देखने में पता चल रहा होगा यहाँ पर हमारे पास थ्री टर्म्स हैं, ठीक है, थ्री टर्म्स हैं। तो यहाँ पर देखो डेरिवेटिव का फॉर्मूला लगाएंगे, डेरिवेटिव ऑफ, मान लो इसे यू मान लेंगे, इसे वी मान लेंगे, इसे डब्ल्यू। तो derivative of U V W क्या होता है, यू का derivative V and W as it is plus V का derivative U W as it is plus U V as it is and W का डेरिवेटिव, ठीक है। ये वाली चीज़ हमारे पास है, आ जाएगी। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसका डेरिवेटिव करने के लिए इस फॉर्मूले का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर ऐसे ही किया हुआ है, आर डैश टी क्या हो जाएगा, minus one by C T का डेरिवेटिव करेंगे तो क्या आएगा, वन बाई सी स्क्वायर और फिर सी का सी डैश टी, और ये वाली दोनों terms as it is plus में। अब ये वाली टर्म तो इसने एज it is रखी है, और यहाँ पे हमने डेरिवेटिव किसका किया है, वन बाई यू टी का। वन बाई यू टी का डेरिवेटिव करेंगे तो क्या आएगा, माइनस आएगा, तो वो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और one by U square T और यू का डेरिवेटिव you dash, तो you dash एक यू के डेरिवेटिव का और ऊपर एक you dash था तो you dash square हो जाएगा। इसी तरीके से यू इसका डेरिवेटिव करेंगे तो यू डबल डैश आ जाएगा, और बाकी ये दोनों टर्म हमने एज it is लिख दी, ठीक है। ये सिंपल हमने डेरिवेटिव किया, उस फॉर्मूला का यूज़ करके आप करेंगे, इजीली हो जाएगा। अब हमारे पास आर डैश की वैल्यू आ गई है, ठीक है।
हमने क्या करना है, अब इसको इक्वेशन नंबर सेकंड में पुट करना है। तो इक्वेशन नंबर सेकंड में पुट कर दो। यहाँ पे हमने क्या किया, आर डैश टी की वैल्यू को पुट कर दिया लेफ्ट में, इज इक्वल्स टू हमारे पास राइट में क्या है, A T plus B of T into में क्या है, आर। तो हमने यहाँ पे आर की वैल्यू को, यहाँ देखो ये आर की वैल्यू को पुट कर दिया, प्लस में सी टी और इंटू में आर स्क्वेयर। आर मतलब ये इसका स्क्वेयर करेंगे तो हम क्या होएगा, सी स्क्वेयर हो जाएगा, माइनस का तो प्लस हो ही जाएगा स्क्वेयर करने पर, one by C square T और इस वाली टर्म का भी क्या हो जाएगा, होल स्क्वेयर। अब हमें क्या करना है, थ्रू आउट मल्टीप्लाई कर देनी है सी टी यू टी से, ठीक है। सी और यू से हम क्या करेंगे, थ्रू आउट मल्टीप्लाई कर देंगे, तो जो भी डिनोमिनेटर में एक्स्ट्रा हमें सी यू दिख रहे हैं वो फंक्शन कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, ये लिख रखा है यू डबल डैश टी, ये कैसे आएगा, इस जब इसकी मल्टीप्लाई करेंगे, किससे किया हमने, C T, C T U T, यहाँ पे लिख रही हूँ मैं जस्ट, यहाँ पे हमने क्या कर दिया, C of T U of T से थ्रू आउट मल्टीप्लाई कर दिया, उसके बाद जो हमारे पास इक्वेशन आएगी वो ये आएगी, ठीक है। आप देख लेना करके। अब देखो यहाँ पे U double dash T minus इस टर्म को और इस टर्म को इसने क्या कर लिया, इकट्ठा कर लिया, और इसमें से U of T, one second, इसमें से सॉरी ये टर्म है और एक ये टर्म है, इन दोनों टर्म को इकट्ठा कर लिया, तो इसमें से माइनस कॉमन आ रहा है और क्या कॉमन आ रहा है, you dash, ठीक है। तो हमारे पास ये वाली आ जाएगी और ये वाली टर्म इसने एज it is लिख दी इक्वल्स टू ज़ीरो। अब यहाँ पे देखो क्या किया हमने, इसको तो नाम दिया पी ऑफ टी और इस, इस टर्म को इसने क्या नाम दे दिया, क्यू ऑफ टी, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या बन गई, एक second order homogeneous linear differential equation बन गई, ठीक है। और हमें यही दिखाना था कि ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है ये क्या करेगी, Riccati equation को second order homogeneous linear differential equation में चेंज कर देगी, जो कि हमने करके दिखा दिया। अब देखो उसी पे बेस्ड एग्जाम्पल है, जैसे हमने थ्योरम की थी वैसे ही एग्जाम्पल करेंगे। यहाँ पर डिफरेंशियल, सॉरी सॉरी यहाँ पर डिफरेंशियल इक्वेशन गिवन है, उसे हमें रिकाटी में चेंज करना है। लास्ट थ्योरम में हमने क्या किया था, ट्रांसफॉर्मेशन का यूज़ करके, इस ट्रांसफॉर्मेशन का यूज़ करके रिकाटी को डिफरेंशियल में चेंज किया था, बट यहाँ हमें क्या करना है, डिफरेंशियल इक्वेशन को रिकाटी इक्वेशन में चेंज करना है, ठीक है। इस टाइप का हमने थ्योरम जो की थी वो पहले की थी, ठीक है। इससे पहले वाली आप वीडियो देखेंगे तो उसमें हमने इस टाइप की थ्योरम की थी, ठीक है। वहाँ पे हमने कैसे चेंज किया था, हमने यहाँ वहाँ यूज़ किया था आर एक्स को हम क्या पुट करेंगे, ये चीज़, ठीक है। आर एक्स को हम क्या पुट करेंगे, P of X Y dash upon Y. अब यहाँ पे जो पी ऑफ एक्स होता है वो क्या होता है, जैसे कि यहाँ पर D square Y by D X square का जो कोफिशिएंट आएगा उसे हम क्या नाम देते हैं, पी ऑफ एक्स, ठीक है। अब यहाँ पर इसका कोफिशिएंट क्या आएगा, जब आप इसका डेरिवेटिव ओपन करेंगे तो D square Y by D X square का कोफिशिएंट हमारे पास एक्स आएगा, तो यहाँ पर पी की वैल्यू आएगी X Y dash upon Y, ठीक है।
अब यहाँ पे क्या किया, y को हम लेफ्ट में ले जाएंगे, y r is equals to x y dash. Again हमने क्या किया, दोनों तरफ डेरिवेटिव कर दिया, तो एक्स वाई डैश का डेरिवेटिव इज इक्वल्स टू इसका डेरिवेटिव, और जब इसका डेरिवेटिव करेंगे तो हम प्रोडक्ट रूल का यूज़ करेंगे, उसमें हम क्या करेंगे, आर का derivative y as it is plus में वाई का derivative r as it is, ठीक है। अब यहाँ पे देखो हमें क्या करना है, हमने अब ये क्यों निकाला है, ये हमने क्यों निकाला है, क्योंकि इसका यूज़ हमें गिवन इक्वेशन में करना है। यहाँ पे ये क्या लिखा हुआ है, एक्स वाई डैश, और इसका डेरिवेटिव भी तो लिखा हुआ है, तो हमने ये वाली टर्म क्यों फाइंड आउट की, क्योंकि इसका यूज़ हम गिवन इक्वेशन में करने वाले हैं, ठीक है। अब कर दो इसका यूज़ इक्वेशन नंबर फर्स्ट में, तो इसकी वैल्यू को हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर फर्स्ट में पुट कर देंगे, तो हमारे पास ये इक्वेशन आ जाएगी। अब इसके बाद देखो क्या किया है यहाँ, यहाँ इसने वाई डैश की वैल्यू पुट कर दी। अब वाई डैश की वैल्यू कैसे आई भाई, देखो यहाँ पे हमारे पास क्या था, यहाँ, यहाँ से देख लो, यहाँ से, यहाँ से हमारे पास वाई डैश की वैल्यू क्या आ जाएगी, वाई आर अपॉन एक्स, ठीक है। तो यही वाई डैश की वैल्यू हमने यहाँ पुट कर दी। अब इसके बाद देखो r square y by x plus में one minus x y is equals to zero आ जाएगा, और यहाँ से आर डैश एक्स की वैल्यू हमारे पास ये आ जाएगी। अब यहाँ से ये वाली वैल्यू कैसे आई ये देखो एक बार, देखो हमारे पास ये इक्वेशन थी, तो यहाँ से हमें किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी थी, आर डैश एक्स की क्या वैल्यू होगी, ये चीज़ देखो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, यहाँ से वाई थ्रू आउट हटा सकते हैं ना, ठीक है। तो वाई को हम क्या कर देंगे, हटा देंगे, तो बचेगा क्या, r dash plus r square by x plus में one minus x is equals to zero, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, आर डैश की वैल्यू यहाँ से आई जाएगी, इसको जब लेफ्ट, सॉरी राइट साइड लेके जाएंगे तो नेगेटिव हो जाएगा, नेगेटिव को मैक्स माइनस वन और ये minus r square by x, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आ गई, Riccati equation आ गई, ठीक है। हमें यही तो करना था Riccati equation में, और Riccati equation में चेंज करना था, ठीक है, Riccati equation में चेंज कर दिए, ठीक है, ये हो गया। अब उसके बाद देखो एग्जाम्पल, ये एग्जाम्पल सेम है, ठीक है। इसमें भी हमें क्या गिवन है, डिफरेंशियल इक्वेशन गिवन है, और किसमें चेंज करना है, इसे Riccati equation में चेंज करना है। थोड़ा थोड़ा बता देती हूँ, बाकी आप कर लेना। देखो गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन थी हमारे पास, यहाँ पे हमने क्या किया, यू से थ्रू आउट डिवाइड किया तो हमारे पास ये इक्वेशन आ गई। यहाँ से u double dash by u की वैल्यू क्या आ गई, इसको राइट साइड में ले जाएंगे नेगेटिव आ जाएगा। आर हमने कैसे पुट किया था, P x y dash by y, जैसे हम आर की वैल्यू ये पुट कर रहे थे ना, ऐसे हमने यहाँ पुट करनी है। बट यहाँ पे वाई की जगह क्या वेरिएबल है, you variable है, और वाई डबल डैश का कोफिशिएंट वन है, तो it means P of T की वैल्यू यहाँ पर क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, तो one into u dash by u, ठीक है। यहाँ से अब देखो हम किसकी वैल्यू फाइंड आउट कर रहे हैं, आर डैश की वैल्यू, आर डैश की वैल्यू निकाल ली इसने यहाँ से, तो यहाँ से देखो क्या हो जाएगा, u double dash by u minus इसने जस्ट इसको एज it is लिख लिया is equals to R dash की वैल्यू। यहाँ पे इसने ये देखो यहाँ पे कैसे लिख दी इसने ये वाली चीज़, क्योंकि हमारे पास आर डैश की वैल्यू किसके इक्वल थी, और सॉरी are की वैल्यू तो हमारे पास इसके इक्वल थी, आर डैश की वैल्यू इसके इक्वल थी, ठीक है। यहाँ से देखो u double dash by u की वैल्यू क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में इसके इक्वल है, तो ये वाली वैल्यू उठा के यहाँ पे इसने पुट कर दी, देखो ये वाली चीज़, और minus u dash square by u square as it is, ठीक है। तो यहाँ से जब आप इसे क्या करोगे, सॉल्व करोगे, तो हमारे पास क्या आ जाएगा कि जो आर डैश है उसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, ये आ जाएगी, ठीक है। आर डैश की वैल्यू ये आ जाएगी। यहाँ से थोड़ा इसको लिखोगे अच्छे तरीके से तो वो क्या आ जाएगी हमारे पास, Riccati_equation आ जाएगी। देखो ये रही, which is the required Riccati_equation, ठीक है। इसमें कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, फिर मैं आपको बता दूंगी। वैसे इजी है, जैसे हमने लास्ट एग्जाम्पल किया था सेम हमें वैसे ही करना है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट तो नेक्स्ट वीडियो में करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में आपका Riccati_equation टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है।